और बागमारा में News11 भारत की खबर का असर हुआ है। जी हां, दरअसल हमने कल मुंबई से आए प्रवासी मजदूरों की खबर दिखाई थी। किसी तरह ग्रामीणों के विरोध के कारण उसे गांव में घुसने नहीं दिया गया था। बाद में एक बंद दुकान के पास किसी तरह से अपना जीवन यापन कर रहा था ये व्यक्ति। और इस खबर को दिखाए जाने के बाद खुद डीसी ने इस मामले की जानकारी अधिकारियों से ली है और उस मजदूर को धनबाद के तत्काल सदर अस्पताल में बने क्वारंटीन सेंटर में इलाज के लिए भेजा गया है। फिलहाल उसका इलाज वहीं चल रहा है। तो आपको बता दें कि News11 Bharat पर सबसे पहले ये खबर दिखाई गई थी और उसके बाद इस खबर का असर ये हुआ है कि खुद वहां के डीसी ने अधिकारियों से पूरे पूरे मामले की जानकारी ली है और उसके बाद वहां के सदर अस्पताल में इस व्यक्ति को रखा गया है क्वारंटाइन सेंटर में और उसका इलाज वहीं पर चल रहा है। तो दर दर की ठोकर खाने को मजबूर था ये व्यक्ति, ऐसे में लगातार कई दिनों से इधर उधर रहने को मजबूर था। ऐसे में खुद वहां पर डीसी को जब इस बात का पता चला तो इस खबर को जिला प्रशासन को जैसे ही पता चली उसके बाद पूरा मामला जो है संज्ञान में आने के बाद उस व्यक्ति को सदर अस्पताल में रखा गया है क्वारंटाइन सेंटर में, जहां उसका इलाज चल रहा है। तो जिला प्रशासन ने संज्ञान लिया है और उस संज्ञान का असर ये हुआ है कि अब उस व्यक्ति को दर दर की ठोकरें नहीं खानी पड़ रही हैं। अब उसे वहीं के सदर अस्पताल में रखा गया है क्वारंटीन सेंटर में, जहां उसका इलाज चल रहा है। तो ये एक अच्छी पहल जिला प्रशासन की तरफ से की गई है। हालांकि इस खबर को लगातार बेहद ही प्रमुखता के साथ News11 Bharat ने दिखाया था और इस खबर को दिखाए जाने के बाद असर हुआ है।